मेरे पास 3 different type के solutions हैं 1 acid, 1 water और 1 base कौन सा acid है, कौन सा water है, कौन सा base है मुझे नहीं पता so red litmus सिर्फ एक paper मेरे पास है जिससे मुझे तीनों चीज़ें पता करनी है अलग लग तो सबसे पहले मैं इसको dip करता हूँ beaker में, beaker में कोई change नहीं आया color में तो वह acid हो सकता है, water हो सकता है, फिर इस में dip करता हूँ, और ये देखे blue हो गया, blue हो गया, red litmus blue हो गया, इसका मतलब ये base है, तो ये base है, side कर देता हूँ मैं, इसको third solution में dip करता हूँ, और third solution में dip करने पर ये वापस red हो गया, blue litmus paper red हो गया, इसका मतलब ये क्या है, acid है, तो कोई चेन नहीं आया यह वाटर है